मैं जगदीश राम Sidar उर्फ Jagdish Singh Porte, अपर उप अभियंता बीएचईएल Bhopal मध्य प्रदेश एवं Tribal ऑर्गेनाइजेशन ऑफ गोंडवाना के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में मैं समाज के बीच काम कर रहा हूं। साथियों, फेसबुक लाइव में जुड़े सभी सगा पाड़ियों को सादर सेवा जोहार, फूल जोहार। संस्था Tribal ऑर्गेनाइजेशन ऑफ गोंडवाना की ओर से विश्व स्वदेशी जनों को इस International Day of the World Indigenous के अवसर पर बहुत बहुत बधाई व शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। मैं अपना विचार रखूं उससे पहले सर्वप्रथम मैं प्रकृति शक्ति फड़ापेन सभी पेन वासियों को आह्वान करते हुए उनके चरणों को नमन करता हूं एवं आज की इस महामारी कोविड नाइन्टीन कोरोना के चपेट में आकर आकस्मिक निधन हो गए ऐसे विश्व के सभी इंडिजिनस पीपल एवं गैर इंडिजिनस पीपल सभी को मैं अपना श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं व उनके परिवार के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए दुख की इस क्षण को प्रकृति शक्ति फड़ापेन सहन करने की शक्ति प्रदान करे, ऐसी भी कामना करता हूं। साथियों, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा हर वर्ष आज के दिन किसी एक विषय पर विश्व के सभी स्वदेशी जनों का ध्यान आकृष्ट करवाता है, ताकि इस विषय की प्रासंगिकता विश्व के स्वदेशी और गैर स्वदेशी जनों के बीच क्या रिश्ते हैं, स्वदेशी लोगों की क्या क्या समस्याएं हैं। आज अरे ब्लॉक हो गया था।
ठीक है। नहीं, ठीक है, ठीक है।
हाँ चल ठीक है। हाँ, इस विकास की दौड़ में आज मूल निवासी या इंडिजीनियस पीपल वो अपनी किस जगह खड़े हैं, उसके समस्या क्या क्या हैं, समाधान के क्या रास्ते हैं आदि विषयों पर ध्यान आकृष्ट करवा करते हुए विश्व पटल पर रखा जाता है। साथियों, इसी कड़ी में इस वर्ष का थीम विषय वस्तु संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो दिया है वो कोविड नाइन्टीन है। यह एक प्रकार का नया वायरस है। नया वायरस होने के कारण बाजार में आज तक इसकी दवाई नहीं आई पा, नहीं आ पाई है, जिसके चलते दुनिया के साइंटिस्ट और वैज्ञानिक इस बीमारी की वैक्सीन खोजने में लगे।
ठीक है, अंतिम ट्रायल अंतिम दौर में चल रहा है, लेकिन दवाई नहीं होने के कारण विश्व में करोड़ों लोग इसके जद में आकर अपनी जान गंवा चुके हैं। परंतु साथियों, इस महामारी पर जो जानकारी प्राप्त हो रही है, इंडिजीनियस पीपल ज़्यादा प्रभावित हुए हैं, इंडिजीनियस पीपल ज़्यादा प्रभावित नहीं हुए हैं गैर इंडिजीनियस पीपल के तुलना में। जब ऑथेंटिक आंकड़े हमारे पास आ जाएंगे तब हम स्पष्ट कुछ कहने की स्थिति में होंगे, पर यदि ऐसा हमारे पक्ष में न्यूनतम आंकड़े आते हैं तब हमारे लिए यह निश्चित तौर पर विश्व के स्वदेशी जनों के लिए एक गौरव की बात होगी, क्योंकि ये इसका जो पूरा श्रेय हमारी कल्चर, हमारी संस्कृति, हमारी ट्रेडिशन, हमारी जो संरचना है या हमारी जो आ, हमारी जो सहन शक्ति है, कहना चाहिए प्रकृति के साथ, धूप है, गर्मी है, बरसात है, इन सभी में हम लोगों का जो शरीर है वो उस हिसाब से लचीलापन ऐसा है कि हर परिस्थिति में ढलने की क्षमता रखता है हमारी शरीर, और हर उस तरह से जो वायरस हैं उसको जो है ना लड़ने में हमारी शरीर सक्षम है। जरूर यही लचीलापन के चलते संभवतः अभी जितना आ, हमारे जो ट्राइब Tribal है या इंडिजिनस पीपल हैं वो कम प्रभावित हुए हैं, हो रहे हैं। अब मैं चलता हूं साथियों, इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा ने हमारे जो इंडिजिनस पीपल के उनके अधिकारों, उनकी जो संवैधानिक राइट्स हैं और हमारे क्या दायित्व हैं, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए 46 आर्टिकल को लिपिबद्ध करते हुए ये हमारे एक सौ नाइन्टी, वन नाइन्टी थ्री देशों के साथ ये शुरुआत की गई है, या वहाँ के इंडिजिनस पीपल के लिए ये कानून विश्व संयुक्त राष्ट्र संघ ने रखा है। इसी कड़ी में मैं आप लोगों का ध्यान आकृष्ट करवाऊंगा कुछ अनुच्छेदों पर। पर उससे पहले जैसे कड़ोपे साहब ने जो बोला, मैं थोड़ा उस पर आता हूँ कि हम लोगों को एक पूरे भारत पे एक ऐसी एक बड़ी कमेटी बनाने की बात कड़ोपे साहब ने किया, कहा है। मैं बिल्कुल उनकी बात को समर्थन करता हूँ और मेरा इसमें यही कहना चाहता हूँ कि बिल्कुल इसको हम लोग शुरुआत कर देनी चाहिए। बहुत जल्दी पूरे भारत में एक हमारी सेंट्रल बॉडी बने, आ, सारे Tribal को साथ या सारे इंडिजिनियस पीपल के साथ, ताकि आ, ये जो कमेटी है, ये जो कमेटी है ये संयुक्त राष्ट्र संघ को और हमारे जो राइट्स हैं जो आ, दिए हुए हैं, क्या इम्प्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, उस पर ये निगरानी रखेगी, उस पर काम करेंगी। साथियों, आज तक हम लोग क्या कर रहे हैं, ज़्यादातर अपन देखने सत्ताईस साल हो गया, सत्ताईस साल में हम लोग जिस बात को आ, के लिए हमको ये सेलिब्रेट करना चाहिए या जिस बात के लिए हमको आज का दिन आ, वो दिया गया है, उस पर बात नहीं होती अभी तक।
उस पर चर्चा नहीं होती। अभी बहुत सारे आप देखेंगे अभी इसी समय में, आज के दिन मैं छत्तीसगढ़ में बात किया तो आज पौधारोपण का काम हो रहा है। तो मैंने कहा, और उसमें हमारे जो तत्कालीन जो मंत्री हैं उनको बुलाया जा रहा है और पौधारोपण का कार्य किया जा रहा है। मतलब हमारे जो राइट्स हैं, आज का दिन केवल संस्कृति कल्चर तो है ही है, पौधा लगाने का नहीं है आज का। आज का अगर दिन कहें, आज का जो दिन है, ये हमारे साल भर के जो जो संघर्ष है, जो राइट्स है, जो हमको दिए हुए जो अधिकार हैं, वो मिला नहीं मिला, क्यों नहीं मिला, सरकारें क्यों नहीं दी, इसका वजह क्या है? एक्चुअली आज का दिन इन बातों को हमारा समीक्षा करने का दिन है। आज हम इन बातों को समीक्षा करते तो, लेकिन हमारी जो कमेटी नहीं है, राष्ट्रीय कमेटी जो बनना चाहिए वो नहीं है, स्टेट कमेटी नहीं है, जिला कमेटी नहीं है कि ताकि इसको ऊपर से नीचे तक इस बात को क्या क्या हमारे इन साल भर में हमने संघर्ष किया है इंडिजिनस पीपल के राइट्स के लिए, उस पर प्रसारित एक भी बात नहीं हो रही है। मैं उसी कड़ी में आप लोगों को बताऊं, जैसे बाली साहब ने जो अपनी बात रखी है आइडेंटिटी की, मैं उस आइडेंटिटी की बात भी कुछ अनुच्छेद में दिया है, मैं उसको भी अभी आप लोगों के बीच रखता हूं। और ये जो हमारे क्या राइट्स हैं, यदि हम टोटल अगर देखें इस भूभाग पर, तो केवल और केवल इंडिजीनियस पीपल के सारे चीज़ों पर राइट्स है, अधिकार है शासन सत्ता पर, लेकिन आज तक ये नहीं हो रही है। इसका वजह क्या है? इसका वजह सिर्फ और सिर्फ यही है, आज 27 साल होने के बाद भी हम लोगों को आर्टिकल में कहाँ क्या हमारे राइट्स हैं यही नहीं पता है। तो बताइए कैसे हम लोगों को राइट्स मिल सकता है। दूसरा, जो हमारे 70 साल हो गए आज़ादी के बाद, जो संविधान में दिया गया है, मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं, जो हमारे जनप्रतिनिधि है बीजेपी और कांग्रेस के, उनको संविधान की जो पहला प्रस्तावना है उसकी उसको पूरी तरह से नहीं जानते। तो हमारी भारत संविधान में जो राइट्स है हमारे लोगों का, हम लोग बात करते हैं ना पांचवी पांचवी अनुसूची, क्या हो रहा है पांचवी अनुसूची का, कहाँ है पांचवी अनुसूची की राइट्स? बिल्कुल कुछ भी हासिल नहीं हो पा रहा है। इसके लिए जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार हमारे जनप्रतिनिधि भी हैं और हम उससे भी ज्यादा जिम्मेदार स्वयं हैं, क्योंकि जानकारी के अभाव में हम लोग उनको चुन के भेज रहे हैं। वो हमारे जनप्रतिनिधि नहीं हैं, वो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के दर्शन को ले जाने वाले जनप्रतिनिधि हैं। हमारा काम कैसे करेंगे? तो हमारी जो संवैधानिक अधिकार है, जो हमारी इंटरनेशनल संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो हमारे राइट्स दिए हैं, ऐसे हमारे जो राइट्स हैं इसको ले जाने वाले जनप्रतिनिधि जब हमारे आ, विधानसभा और संसद में नहीं पहुंचेंगे तब तक हमारी जो राइट्स हैं वो लागू नहीं होंगे हमारे देश में। उसी कड़ी में मैं अभी आपको अनुच्छेद तीन की थोड़ी सी उसकी जो है राइट्स उस पर मैं आप लोगों को बताता हूँ पढ़ के। स्वदेशी लोगों को आत्मनिर्माण आत्मनिर्णय यानी स्व निर्णय लेने का अधिकार है। उस अधिकार के आधार पर वे स्वतंत्र रूप से अपनी राजनीतिक स्थिति निर्धारित करते हैं और स्वतंत्र रूप से अपने आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को बढ़ाने के लिए सक्षम है। ये इसमें दिया हुआ है आर्टिकल थ्री। आर्टिकल फोर में कहा गया है, जो राइट्स हमको दिया है, स्वदेशी लोगों को अपने स्वायत्त कार्यों के वित्तीय पोषण के तरीके एवं सा, सा, साधन के साथ साथ अपने आंतरिक और स्थानीय मामलों से संबंधित स्वायत्त या स्वशासन का अधिकार है। यहाँ क्या बोल रहे हैं? वित्तीय पोषण के तरीके का साधन, मतलब आज तक हमारी कोई वित्तीय पोषण है तो बताइए, हमारे पास वित्त पोषण के क्या साधन है? कुछ भी तो नहीं है हमारे हाथ पे अभी, जो है वो दूसरे के हैंडल कर रहे हैं। यदि मैं कहूं हमारे जिन क्षेत्रों पे है, यहाँ बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहा गया है, जिस क्षेत्र में हमारे Tribal की जो अनुसूचित क्षेत्र में है उसके पूरे रिसोर्सेस और सारे संसाधन, मतलब सेवा के क्षेत्र और उत्पादन के सारे क्षेत्र, इसमें सारे कुछ आते हैं। इस पर सिर्फ और सिर्फ इंडिजीनियस लोगों की मतलब होनी चाहिए अधि, अ, अ, उस पर अधिकार होनी चाहिए उसको उसको संचालित करने का। पर आज यहाँ तक है नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। अनुच्छेद पांच क्या कहता है? स्वदेशी लोगों राज्य के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन में पूरी तरह से भाग लेने के अधिकारों के अधिकार अधिकारों को बरकरार रखते हुए अपने विशिष्ट राजनीतिक, कानूनी, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक संस्थानों को बनाए रखने व मजबूत करने का अधिकार है। यहाँ कहता है कानून की बात भी कर रहा है। विशिष्ट राजनीतिक, कानूनी, आर्थिक और सामाजिक, सांस्कृतिक सारे संस्थानों को बनाए रखने का अधिकार देता है। लेकिन अभी तो एक भी हमारी कानूनी जो बात है, यहाँ कानून की बात आ रही है, मतलब इंडिजीनियस पीपुल की कानून क्या है, वही हमारी रूढ़ी प्रथा है। आज वहां तक ये प्रथा हमारे कानून में लागू नहीं हो रहा है, हमारे देश पे लागू नहीं हो पा रहा है। इसका वजह इसका वजह हमारी जागरूकता की कमी है, हमारी जन जागरूकता की कमी है और हमारे जन जो जनप्रतिनिधि हैं समाज के बीच या हम लोगों के बीच बताते नहीं हैं। आगे है अनुच्छेद छः, बहुत अभी चल रहा है देश में, आप सबको पता है, ये एनआरसी।
राष्ट्रीय एनआरसी जो सिटीजनशिप तो किसको देना है नागरिकता, उसकी लिस्ट बनाने की चल रही है। ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लाके इन्होंने एक्ट बनाने की तैयारी कर रहे हैं। अब कुछ तीन चार महीने के बाद ये लागू हो सकता है। इसमें क्या कहता है, ये बात लिखी गई है अनुच्छेद छः पे। प्रत्येक स्वदेशी व्यक्ति को एक राष्ट्रीयता का अधिकार है, मतलब every indigenous individual has the right to a nationality. ये हम लोगों को राइट्स देता है कि हर इंडिजिनियस पीपल वहां की राष्ट्रीयता है, उसका अधिकार है। और यहां चल रही है एक नेशनल और एंटी नेशनल की बात चल रही है हमारे देश पे साथियों। तो नेशनलिटी कौन है, ये पूरी राइट हमको देता है। और अगर अगर एनआरसी अगर किसी को आ, देना है, वो और सिर्फ सिर्फ केवल इंडिजिनियस पीपल ही दे सकता है। उसके लिए अनुच्छेद तैंतीस पे स्पष्ट कर रहा है, स्वदेशी लोगों को अपने रिवाजों परंपराओं के अनुसार अपनी पहचान, जैसे बंगाली डॉक्टर बाली साहब ने कहा, हमारी आइडेंटिटी क्या है, वो आइडेंटिटी यही उसमें वही आइडेंटिटी की अनुच्छेद तैंतीस कंडिका वन में इस बात को परिभाषित किया गया है। स्वदेशी लोगों को अपने रिवाजों परंपराओं के अनुसार अपनी पहचान या सदस्यता निर्धारित करने का अधिकार है। किसके आधार पर? जिसकी बात डॉक्टर बाली साहब कर रहे हैं, वही आइडेंटिटी के आधार पर। हर स्वदेशी व्यक्ति को उन राज्यों की नागरिकता प्राप्त करने का अधिकार है जिसमें वो हम लोग जिस भूभाग पे रहते हैं, जिस देश पे रहते हैं। ये अनुच्छेद तैंतीस की कंडिका वन कहता है। कंडिका टू है स्वदेशी लोगों को संरचनाओं को निर्धारित करने और अपनी प्रक्रियाओं के अनुसार अपने संस्थानों की सदस्यता का चयन करने का अधिकार भी हम लोगों को तैंतीस की कंडिका टू में दिया गया है। अनुच्छेद सोलह, स्वदेशी लोगों को अपनी भाषा, जिस पे कई साथियों ने बोला है, अपनी भाषा पे बात रखी है, स्वदेशी लोगों को अपनी भाषा में ही मीडिया स्थापित करने का अधिकार देता है अनुच्छेद सोलह। और जो गैर स्वदेशी मीडिया हैं उन लोगों तक हमारी उनको दबाव ये बनानी है, यहाँ तक कि हम लोगों को हमारा ये राइट्स है कि हमारे जितने भी जो पब्लिश होना है कोई भी चीज़, उसको दिखाने का यदि ये लोग नहीं दिखाते हैं तो ऐसी मीडिया को हमारी इस लैंड पे इनको संचालित करने की राइट्स नहीं देता है। और एक बात है जो हमारे संविधान भी इस बात को, मैं थोड़ा आगे बोलूंगा, संविधान में भी इस बात को है, मैं थोड़ा सा उस पर आऊंगा, संविधान की प्रस्ताव, पहला प्रस्तावना पे।
अनुच्छेद 30, ये बहुत बड़ी बात है साथियों। अनुच्छेद 30 की कंडिका 1 देखिए, इस पे क्या है, स्वदेशी की भूमि का या क्षेत्रों में सैन्य गतिविधि नहीं होगी जब तक संबंधित जनहित या स्वतंत्र रूप से सहमत ना हो या स्वदेशी लोगों द्वारा अनुरोध नहीं किया जाता, तब तक सैन्य गतिविधि निषेध है। इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि हमारे जो भूमि है, हमारी जो लैंड है जहां हम लोग रहते हैं, इसमें सैनिक गतिविधि बिल्कुल नहीं हो सकती है जब तक हमारे लोग, पूरी जनजाति कमेटी के लोग, अगर कोई जैसी जनहित मतलब ऐसे कोई नरसंहार या ऐसी कोई चीज नहीं होने की संभावना हो, तब हम बुलाएंगे। ये उस, उस स्टेट की उस राज्यपाल के हम कहेंगे कि यहां सैन्य की जरूरत है या नहीं है, ये हम तय करेंगे। बिना हमारे अनुपत-, अनुमति के किसी भी हमारे भूभाग पर भारत सरकार सेना नहीं भेज सकती। ये आर्टिकल 30 की कंडिका 1 में स्पष्ट हो रहा है। हमारे समय, हमारे देश में क्या हो रहा है, छत्तीसगढ़ में क्या हो रहा है, हम लोगों को नक्सली बताकर मारा जा रहा है, हमारे बहू बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है जेलों के अंदर। इस बात को उठाई थी हमारी, आ, बहन जेलर, आ, उनका नाम याद नहीं आ रहा है अभी मेरे को, हाँ, तो उन्होंने उनको जेल में डाल दिया। इस पर कब कार्रवाई होगी बताइए? कौन कहेगा? आज तक हम लोग केवल ऐसी सेलिब्रेशन करने से नहीं होगा। जैसे कड़ोपे साहब ने बताया, बताया वैसे बिल्कुल हमको तत्काल अभी एक राष्ट्रीय और स्टेट कमेटी होनी चाहिए और इमीडिएटली हम राज्यपाल को लिखें छत्तीसगढ़ के कि हमारे इस छत्तीसगढ़ में कोई अथोराइज नहीं है। ये अनुसूची एकंडिका 30 का उल्लेख करते हुए तुरंत हम चिट्ठी लिखें छत्तीसगढ़ के राज्यपाल को और तुरंत वहां सेना से वापसी होनी चाहिए आज की तिथि पे, और कल से हम लोग को ये काम शुरू कर देना चाहिए। और यदि ऐसा नहीं होता है तो हम लोगों को जो राष्ट्रीय कमेटी होगी हमारी, ये राष्ट्रीय कमेटी यूएनओ को चिट्ठी लिखेगी, उनको अवगत कराएगी ये सारे मामले हमारे साथ जो हो रहे हैं, सारे इंसिडेंट हो रहे हैं हमारे बीच में, इन सारे का वीडियोग्राफी करके हम संयुक्त राष्ट्र संघ को भेजें। और हमारे लिए कोई भी जो राइट्स हैं वो आज तक हमारे भारत पे या हमारे इंडिजिनियस पीपल के लिए लागू नहीं हो पा रहा है हमारे देश पे। ये तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए, इसकी एक कमेटी हो और तुरंत इस पे पत्राचार करे। जैसे मैंने कहा हम फिर अगले साल आ जाएंगे, आज इंडिजिनियस मनाया कल भूल गए। जब तक ये कमेटी होगी इसी चीजों को करती रहेगी। इनको चिट्ठी लिखने हैं, जहां चिट्ठी की जरूरत है चिट्ठी लिखेंगे, जहां जरूर जरूरत पड़ी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट वहां भी अपनी बात करेंगे, और उसके बाद नहीं हुआ तो हम इंटरनेशनल कोर्ट में भी अपनी इस बात को लेके चले जाएंगे। तभी तो अगले साल हम जो जाके इसकी रिपोर्ट करेंगे। केवल नाच गान करने से ही नहीं चलेगा, वो तो है कल्चर के लिए जीवित रखने के लिए बात इसमें भी कंडिका में दी गई है।
आगे है साथियों कंडिका टू और इसको क्लियर कर रहा है। राज्य संबंधित प्रक्रियाओं के लिए के लिए स्वदेशी लोगों की भूमि या क्षेत्रों का उपयोग करने से पहले उपयुक्त प्रक्रियाओं के माध्यम से संबंधित स्वदेशी लोगों के साथ राज्यपाल प्रभावी परामर्श करेगी। ये बात तीस की कंडिका टू में स्पष्ट कर रहा है। जब तक राज्यपाल हमारे साथ विचार विमर्श, परामर्श नहीं करेगी, तब तक कोई भी देश की सरकारें उस इलाके में सैनिक गतिविधि के लिए अपने इस्तेमाल नहीं करेगी, सैनिक नहीं भेजेगी, सैनिक नहीं उतारेगी। नक्सलवाद की समस्या है ज़रूर, नक्सलवाद से हम उस समस्या को हम लोग निपटेंगे, लेकिन जो हमारे जो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो आ, अधिकार हमको दिए हैं उसमें इस बात को स्पष्ट रूप से लिखा है। आप सभी इसको पढ़ेंगे तो पाएँगे इस बात को। अनुच्छेद थर्टी वन की कंडिका टू कहता है, राज्य सरकार स्वदेशी लोगों के साथ मिलकर उनके अधिकारों की सुरक्षा और पहचान के लिए प्रभावी कदम उठाएगी। हमारी जितने भी राइट्स हैं उस पर वो हम लोगों के साथ मिलकर उनकी पहचान करना, उनकी आइडेंटिटी करना, ये सब की सुरक्षा हम लोगों की सुनिश्चित करना है। तो सुरक्षा तो हमारे साथ सुनिश्चित नहीं हो रही है, ऊपर से हमारे साथ और बड़ी बड़ी दुर्घटनाएँ हमारे साथ हमको नरसंहार किया जा रहा है। जैसे आप सीधी में देखते हैं, मतलब खेत में काम करने वाले लोगों के साथ में इतने लोगों ने जाकर खेत में काम करने वाले लोगों को भून दिया, लेकिन आज तक उसकी कोई, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। ये इसका मेन वजह होता है कि हमारे जो इन संवैधानिक चीज़ों को जानकारी ना होना, ये बहुत बड़ी कारण है। साथियों, जैसे मैंने कहा, संविधान की जो संविधान की जो मेन प्रस्तावना है वो कहता है, हम भारत के लोग संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। कहने का आशय इसमें समझिए साथियों, स्पष्ट रूप से कह रहा है। अब इस बात को अपन देखेंगे, क्या जो हमारी संविधान की मूल भावना है क्या वो देश में लागू हो रही है क्या? हम भारत के लोग संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब इसकी अगर मैं बहुत बड़े व्याख्याकार नहीं हूं, इसको संविधान की उतनी ज्ञाता नहीं हूं, लेकिन जो थोड़ी बहुत जानकारी मुझे मिली है मैं वो आप लोगों के बीच शेयर कर रहा हूं, ताकि आप लोग पाएँगे कि एक्चुअली संविधान में क्या है और हो क्या रहा है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब होता है कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका, चौथा स्तंभ है मीडिया। ये चार वर्ग हैं सत्ता के।
और हमारे देश में जब आज़ादी के बाद पहले बात हुई है कि कोई इस देश में सबसे पहले आर्य आए, हूण आए, कुषाण आए, मुस्लिम आए सात सौ बारह में, सोलह सौ में अंग्रेज आए। अगर कहें तो अंग्रेजों को छोड़कर बाकी सब यहीं के रह गए। और जो भेदभाव हमारे साथ हजारों सालों से किया जा रहा है, तो उसी जब संविधान बना गया, बनाया गया, तब उसी जो भेदभाव के आधार पर हम लोगों को ये सूची बनाई गई, हमारी सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक और समाज जो हमारे शैक्षणिक सामाजिक आधार पर ये सूची तैयार की गई, जिसको अनुसूची बोला जाता है। उस अनुसूची में schedule tribe, schedule caste, other backward और अनरिजर्व इस शब्द को लाया गया है। तो अभी जैसे बहुत बात आदिवासी शब्द की हुई है, ये हमको बांटता है, ये हम लोगों को जो वर्ग बांटते हैं एस टी, एस सी और ओबीसी, एक्चुअली ये हमारे प्रतिनिधित्व का के आधार पर उसको बांटा गया है। मतलब हमारी जो सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक आधार पर हम लोगों को आइडेंटिटी देकर ये शेड्यूल बनाई गई। उसी शेड्यूल के आधार पर हम लोगों को इनकी संख्या क्या है, सेंट्रल पे हमारी अलग संख्या है, इस हर स्टेट में स्टेट वाइज अलग अलग संख्या है। इन संख्या के आधार पर ये जो बोल रहे हैं संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायक और चौथा स्तंभ मीडिया, इसमें हमारा प्रतिनिधित्व है। लेकिन अभी देखेंगे विधायिका में तो चलो जो शेड्यूल बना है उसके आधार पर मिल रही है, ठीक है, थोड़ा बहुत मिल, उसमें मिल रहा है वो। उसके बाद न्यायपालिका में जाते हैं तो न्यायपालिका में पूरी का पूरा ब्राह्मणवादी लोग बैठे हुए हैं। इसके बाद आ जाइए आपकी मीडिया में, मीडिया जो है ना ये चौथा स्तंभ है, एक भी मीडिया हमारे ट्राइब का नहीं है। और यही चीज है, बाकी सारे चीज में सरकारी हैं, संवैधानिक चीजें हैं, पर मीडिया ही सरकारी क्यों नहीं, ये हमारे बीच सवाल आना चाहिए साथियों। किसी भी व्यक्ति को हमारे संविधान सम्मत मीडिया चलाने की ऑथराइज नहीं है। ये पूरी मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक हो, प्रिंट मीडिया हो, ये सभी के सभी सरकारी होंगे, पब्लिक सेक्टर होंगे। और उस पब्लिक सेक्टर में हमारी जो ये आगे मैं बात कर रहा हूं, उस आधार पर हमारे लोगों की प्रतिनिधित्व इसमें होगा, कौन एडिटर होगा, कौन पत्रकार होगा, ये सब वो जो हमारी संवैधानिक आधार पर दिया गया है उसके आधार पर हो, होना चाहिए। लेकिन आज इसमें वैकेंसी आती है क्या? कभी नहीं आती, क्योंकि हमको ये जानकारी नहीं है, जो मीडिया है इसको खोलने का राइट्स नहीं है हम, हमारे संविधान के आधार पर, और वो, वो हमारे अंतर्राष्ट्रीय संविधान के आधार पर बिल्कुल नहीं है। आगे बात करते हैं संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष। समाजवाद का मतलब इस बात को समझिए। कई लोगों ने मैं पूछा कि समाजवाद का मतलब, तो बहुत बोलते हैं नहीं समाज में भाईचारा होना चाहिए, लड़ाई झगड़ा नहीं हुए। साथियों, समाजवाद का मतलब ये नहीं होता है। समाजवाद का मतलब होता है अगर किसी भी देश का उत्पादन प्रक्रिया, उत्पादन का स्वरूप यदि सार्वजनिक मालिकाना में है, इसमें सभी जाते आ जाते हैं, उत्पादन प्रक्रिया और सेवा का क्षेत्र। उत्पादन प्रक्रिया का मतलब कल कारखाने, सेवा का क्षेत्र मतलब जितने भी ट्रेवल हैं, ट्रेवल हैं, हवाई जहाज हो चाहे ट्रेन हो, बस हो, और सेवा, और जैसे स्कूल है, स्वास्थ्य सेवा है, इस सेवा के क्षेत्र है, तो इसमें पूरा देश का सारे व्यवस्था आ जाते हैं आ, आपके उत्पादन और सेवा के क्षेत्र। यदि ये से किसी देश का यदि सार्वजनिक मालिकाना में है, सार्वजनिक मतलब हम इस देश के मालिक हैं सब मिलके, यदि ऐसे किसी देश का व्यवस्था है तो वो समाजवादी व्यवस्था है। तो समाजवाद का मतलब है ये है। तो समाजवाद क्या आ, आज हमारे देश में लागू है क्या? वो तो संविधान तो कह रहा है समाजवादी पंथ निरपेक्ष। तो समाजवाद तो अभी पूरी तरह लागू भी नहीं हुआ, बल्कि उसको जो थोड़ा बहुत आजादी के बाद शुरुआत की गई थी उसको भी खत्म करने का चला गया है। अभी केंद्र सरकार मोदी जी अभी जो है ना 109 रूटों पे सारे ट्रेनों को प्राइवेट करने जा रहे हैं, हवाई जहाजों को प्राइवेट करने जा रहे हैं, बैंकों के प्राइवेटीकरण करना जाता है, स्कूलों के प्राइवेटीकरण किए जा रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? इसका कारण हम लोग हैं। हमारी जिम्मेदारी पहले थी कि ये जो समाजवादी व्यवस्था को स्थापित करने वाली कौन से राजनीतिक पार्टी है, कौन स्थापित करेगा, इस पर कभी हम लोग गौर किया? बहुत बड़ा राइट बाबा साहब ने हमको दिया है, क्या हम उसका सही इस्तेमाल कर रहे हैं आज? ये सवाल हमारे ऊपर आता है। कभी हम ये नहीं देखा कि इस पार्टी का उद्देश्य क्या है, और जो हमारे जनप्रतिनिधि जाते हैं इन पार्टियों में, इन लोगों के ने कभी नहीं देखा कि ये जिस संगठन में मैं जा रहा हूं क्या मेरे संविधान सम्मत इनकी विचारधारा है, ये कभी उन्होंने नहीं देखा। ये उनकी जो है ना स्वार्थ में जाएं, पैसे के लिए जाते हैं, किसके लिए जाते हैं, वो वो लोग जाने। लेकिन मेरे मैं यही कहना चाहता हूं कि जो संविधान में जो बात रखी गई है उस आधार पर इनका विचारधारा नहीं है, और इनकी जो पार्टियां हैं, जो पार्टियां हैं, इनकी चरित्र भी उस हमारे संविधान सम्मत नहीं है। तीसरी जो बड़ी बात है वो है पंथ निरपेक्ष या धर्म निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष या धर्म निरपेक्ष का मतलब साथियों स्वरधर्म समभाव नहीं होता। मैं हिंदू मुसलमान मेरी मर्जी मैं जैसे करूं, नहीं।
पंथ निरपेक्ष का मतलब ये है कि जब मैं सार्वजनिक जीवन में जाता हूँ, चाहे मैं नौकरी में जाऊँ, जब मैं अपने निजी मकान से रोड पे जाऊँ, तो मुझे अपने धर्म के आधार पर मुझे अपनी उसको वहाँ सार्वजनिक जगहों में ये राइट नहीं देता कि मैं उसकी नुमाइंदगी करूं। आज क्या हो रहा है? आज क्या हो रहा है देश पे? सबसे बड़ी चीज जिसको हमारे जनप्रतिनिधियों को ये सवाल उठाना चाहिए, केवल ओवैसी ने उठाया है संसद में। प्रधानमंत्री अपने संवैधानिक पद उस सब उस हमारे जो उस संविधान की शपथ लेते हुए ये कहा है, उसके बाद भी अपने अयोध्या में इस लॉकडाउन के दौर में भी उन्होंने ये भूमि पूजन में गया। वो भूमि पूजन में तो गए, उसे बड़ा चीज साथियों, हमारे जो कोष का पैसा है उस सरकारी पैसे और उन सारे सरकारी संसाधनों को वहां लगा दिया है। कोई विरोध नहीं देश पे। क्यों विरोध नहीं है? क्योंकि हम लोग नहीं पता है, इसीलिए विरोध नहीं कर रहे हम लोग, और इस बात को नहीं ले। ये तो सीधा सीधा कटघरे भारत देश का प्रधानमंत्री, मैं दावे के साथ कह रहा हूं, भारत देश का प्रधानमंत्री कटघरे में खोता है, हमारे संविधान सम्मत, हमारे संविधान के खिलाफ काम किया है। मैं इस मंच के माध्यम से बोल रहा हूं, यदि हम एक हो जाएं तो निश्चित तौर पर इनको जेल जाना पड़ेगा। कोई भी धार्मिक चीजों में जब वो हम लोग देश के प्रधानमंत्री उसको बनाए हैं तो ये अपने धार्मिक कार्यों में नहीं जाएगा। धर्म का केवल दो धर्मनिरपेक्ष की बात इसलिए कहा गया है इसमें कि आप धर्म आप मानते हैं, किसी भगवान को मानते हैं, किसी अल्लाह को मानते हैं, ये आपका निजी मामला है। आपकी व्यक्तिगत मामले को किसी के ऊपर नहीं थोप जा सकते। संविधान का मतलब ये है, संविधान की जो धर्मनिरपेक्ष की जो बात है। तो साथियों, ये बात को हमारे जनप्रतिनिधि आज तक नहीं कर रहे हैं। यही कारण है हमारे देश के लिए सबसे बड़ी दुखद बात। तो साथियों, मैं बहुत कुछ जोश में भी कुछ बोल दिया हूं, तो इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, लेकिन जो मेरी कंक्रीट बातें हैं, जो अपनी विचार हैं, उसको मैं रखा हूं। बिल्कुल इन जो मैं संविधान आर्टिकल की जो बात किया हूं, हम इन आर्टिकलों को कल से ही हम अपने गांव के उन तबकों तक ले जाएं जो हमारे भाई जो अनपढ़ भी हैं या पढ़े लिखे हैं। हम इसमें जो अंग्रेजी हैं इनको सभी भाषाओं में हम लोग ट्रांसलेट करें अनुसूची को। मैं भी थोड़ा सा जो इसको ट्रांसलेट और और भी चीज़ों को रखने में इसलिए दिक्कत हो गया क्योंकि ये अंग्रेजी में है और मेरी भाषा अंग्रेजी है, मैं अंग्रेजी ज़्यादा पढ़ा नहीं, मुश्किल से आठवीं नौवीं तक ही मैं ये अंग्रेजी पढ़ पाया, तो उतना इसको मैं हिंदी ट्रांसलेट में दिक्कत हो गई। बच्चों के साथ किया तो बच्चों के साथ ये है कि वो अंग्रेजी तो लोग समझते, लेकिन अगर उसको एग्जैक्ट हिंदी करके भी वो लोग नहीं दे पाते। तो मैं यही कहूँगा कि हम लोग इसको जो अंग्रेजी वर्जन है उसको हम ले अपनी गोंडी भाषाओं में, अपने और सभी जो क्षेत्रीय भाषाओं में ट्रांसलेट करें और इसको हम लोग अपने समाज के हर इंडिजिनियस पीपल तक लेके जाएं, तब ये देखेंगे कि हमारा ये राइट्स है और ये क्यों नहीं हो रहा है। जैसे मैंने आ, बात किया था तीस की कंडिका वन की, सेना का इस्तेमाल हो रहा है हमारी जगह पे, पुलिस का है, पुलिस का भी एक रोल है, पुलिस भी आ, पुलिस का भी एक चीज़ है साथियों, पुलिस भी हमारे ऊपर हस्तक्षेप नहीं कर कर सकता। ये बात इस बात को पत्थलगढ़ी में रेखांकित करने की बात किए हैं, जो पत्थलगढ़ी के जो आंदोलन के लोग थे उन लोगों को भी इंटरनेशनल के रूप में ठहराया गया था और बहुत लोगों को उसको जेल डाल दिया गया था। एक्चुअली वही बात जो पत्थलगढ़ी में यही बात लिखा है, जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने बात कहा है, जो हमको अधिकार दिए हैं, और यही जो राइट्स हैं वो हमारी पांचवी और छठवीं अनुसूची में है। तो इसके आधार पर जो है ना ये सारे जो बातें हैं इसको हम लोग, ये जो राइट्स हैं और दायित्व हैं, इनको हम लोग अपने आ, सबसे आखिरी पावदान तक जो गांव में हैं हम उन हमारे समाज के इंडिजिनस पीपल के बीच लेके जाएं, उनको समझाएं, व्याख्या करें, इस पर अध्ययन होना चाहिए। और यदि ऐसा, और फिर हम जो माध्यम है प्रॉपर चैनल है, हम चिट्ठी लिखें, चिट्ठी लिखने के बाद नहीं होता है तो हम जो राइट्स है हम लोग जन आंदोलन की तरफ जाएं, जन आंदोलन के तरफ जाने के बाद फिर हम इंटरनेशनल कोर्ट भी जाएं। ये सब चीज़ों को हम लोग तब तक नहीं करेंगे जब तक इसको कौन वॉइस करेगा, इसको कौन देखेगा। इसके लिए जो कमेटी कड़ोपे साहब ने भी बोला है, इसको जल्दी हम लोग स्टेट और सेंट्रल के मंचों पर बनाएं और उनका वो लोग जो है ना इसको पूरे कोऑर्डिनेट करें और संबंधित लोगों को चिट्ठी लिखने का काम और जो भी प्रक्रिया होगा, प्रोसेस जो होगा, उसमें उचित कार्रवाई करने में इनका पूरा देख रेख में होना चाहिए, तभी हम लोग करेंगे। अभी तो कौन करेगा कौन करेगा एक मौका देखते रहते हैं। तो ये कमेटी जब बन जाएगी तो कमेटी का पर ये दायित्व आ जाएगा, तो उनको जरूर इस पर कुछ ना कुछ वो लोग एक्शन में आएंगे। तो साथियों, आप लोगों ने मेरी बात को सुना, इसके लिए मैं आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। साथ में जो मुझे फेसबुक लाइव के माध्यम से बोलने का अवसर दिया सगा पाड़ियों ने, उसका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और साथियों, एक बात और करना चाहता हूँ मैं, यदि संभव हो सके तो, क्योंकि ये बहुत बड़ा ट्रेजिडी हुआ है, और यदि संभव हो तो अपने अपने जगहों में खड़े होकर यदि हम उनके सम्मान में जो आज इस दुनिया को छोड़ के चले गए हैं उनके सम्मान में हम लोग दो मिनट मौन रखें, तो ये एक मेरा प्रस्ताव है, अगर संभव हो तो। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। सेवा जोहार।